क्वेश्चन हमारे ऑब्जेक्टिव हैं ट्वेंटी और ट्वेंटी वन। अब देखो यहाँ पे माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू आ गया, तो आपको याद हो मैं प्रॉपर्टी लिख दूं, माइनस ए से ए में, माइनस ए से ए में कौन सी प्रॉपर्टी है, हमने मैंने जो आपको बताई वो सेकंड प्रॉपर्टी है। उसमें दो टाइप का आंसर हो सकता है, ये तो डबल हो जाएगा, जीरो से ए लोअर लिमिट जीरो बन जाएगी, या फिर आंसर सीधा सीधा जीरो आएगा। कब? जब एफ एक्स ऑड फंक्शन होगा। कैसा? ऑड फंक्शन होगा। और ये कब होगा? जब एफ एक्स एक इवन फंक्शन होगा। कैसा होगा? इवन फंक्शन होगा। तो ऑड इवन आपको याद आ रहा होगा कैसे करते थे कि अगर एफ माइनस एक्स अगर एफ एक्स के बराबर आ गया तो इवन होगा, और एफ माइनस एक्स अगर माइनस एफ एक्स के बराबर आया तो ऑड होगा। यही तो होता था। चलो अब ये एक दो तीन चार प्लस लगे हुए हैं, अलग अलग कर लो पहले तो। माइनस पाई बाई टू से pi by two x cube का integration, minus pi by two से pi by two x cos x का integration, minus pi by two से पाई बाई टू टेन की पावर फाइव एक्स का इंटीग्रेशन, और माइनस पाई बाई टू से pi by two one d x का इंटीग्रेशन। ठीक है, एक्स क्यूब कैसा फंक्शन है देखना, एफ एक्स अगर हमारा एक्स क्यूब है तो एफ माइनस एक्स अगर आप निकालोगे तो माइनस एक्स का क्यूब आएगा। अब माइनस की पावर अगर ऑड है तो माइनस एक्स क्यूब आएगा ना, यानी माइनस एफ एक्स आ गया। देखो ये एफ एक्स था तो ये एफ एक्स लिख दिया माइनस, तो अगर f minus x minus f x आए तो कैसा फंक्शन है? ऑड, और ऑड फंक्शन का इंटीग्रेशन क्या होगा? जीरो, यानी ये पहले पार्ट का आंसर जीरो हो गया। चलो इसको देखते हैं। अगर एफ एक्स मेरा एक्स कॉस एक्स है तो इसमें एफ माइनस एक्स निकालते हैं, तो एक्स माइनस एक्स हो गया कॉस, यहाँ पे भी एक्स माइनस एक्स हो गया तो माइनस एक्स। कॉस के अंदर अगर एंगल माइनस में होता है वो प्लस ही हो जाता है, तो ये माइनस एक्स कॉस एक्स किसके बराबर है? एफ एक्स की, तो क्या ये भी माइनस एफ एक्स के बराबर आया? तो भैया इसका भी जीरो हो गया। चलो इसको देखते हैं, f x equal to tan की पावर फाइव एक्स, तो एफ माइनस एक्स निकाला इस वाले में, तो टेन की पावर, अच्छा ये टेन एक्स को तो मैंने माइनस एक्स कर दिया और होल पावर फाइव कर दिया, क्योंकि जो पावर होती है ट्रिग्नोमेट्री वो होल पावर ही होती है। अब tan minus theta minus tan theta होता है, तो माइनस की पावर अगर ऑड नंबर है तो माइनस तो आएगा और टेन की पावर फाइव एक्स आएगा, तो क्या ये भी माइनस एफ एक्स आ गया? तो ये भी ऑड फंक्शन है तो इसका भी क्या हो गया? जीरो। अब ये तो एक्स में है नहीं, ये तो कांस्टेंट फंक्शन है, इसको कर लो इंटीग्रेट। तो वन का इंटीग्रेशन होता है एक्स, Upper limit pi by two, lower limit minus pi by two. तो ये तो सब जीरो है, तो पहले अपर लिमिट रखा, बीच में माइनस आएगा, फिर लोअर लिमिट रख दोगे यानी माइनस पाई बाई टू, तो pi by two plus pi by two pi आ जाएगा। नाइन्टी प्लस नाइन्टी कितना, वन एट्टी, तो पाई आ रहा होगा, सी पार्ट आ रहा है, सी पार्ट में क्या है, पाई है। क्लियर? तो अच्छा क्वेश्चन था मतलब, और ऐसा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जरूर आ सकता है और छोटा आ सकता है, हो सकता है इतना दे दें, एक्स कॉस एक्स का इंटीग्रेशन बताओ, तो कोई भी एक पार्ट दे दिया या पूरा दे दिया, ठीक है, तो इवन और देख।